नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज है दो सितंबर और शुरू करते हैं आज के रोजगार समाचार। आज के रोजगार समाचार के प्रमुख बिंदु हैं बिहार PCS J, इसके आवेदन मांगे जा रहे हैं। और फिर है नलकूप चालकों की जो परीक्षा आज होनी थी दो सितंबर, ये जो परीक्षा है रद्द हो गई है। पेपर आउट हो गया था, पेपर लीक हो गया था। आज आयोग की एक आपात बैठक हुई थी और उसमें ये पता किया गया कि पेपर कहाँ से लीक हुआ था और इस पर लगाम लगाने के लिए क्या किया जाए। तो ये मीटिंग हुई कि इसमें इसको में लगाम लगाने के लिए इसमें प्री और मेंस के एग्ज़ाम करवाया जाए। प्रारंभिक परीक्षा होगी तो वो एक स्क्रीनिंग और उसके बाद में एक मेंस का एग्ज़ाम होगा और मेंस का जो एग्ज़ाम होगा वही क्वालिफाइंग एग्ज़ाम होगा, साक्षात्कार फिर भी नहीं रहेगा और बहुत जल्द ही इसकी परीक्षा करवाई जाएगी। संभावना है कि ये परीक्षा भी नवंबर में होगी, अक्टूबर के लास्ट में या नवंबर में हो सकती है। फिर दोस्तों अगली जो खबर है वो है TGT PGT की। और फिर दोस्तों जो शेष छः हज़ार जो विद्यार्थी जो बच गए थे चालीस हज़ार अध्यापक भर्ती में, तो उनको भी ज़िले अलॉट कर दिए गए हैं। वो लोग वेबसाइट पर देख सकते हैं कि उनको कौन सा ज़िला आवंटित हुआ है। तो दोस्तों आइए देखते हैं इन खबरों को विस्तार से। आगे बढ़ने से पहले जो नए विद्यार्थी हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में ये बेल आइकन है, इसको भी क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी कोई एजुकेशनल वीडियो बनेगा या कोई वैकेंसी से संबंधित, किसी भर्ती से संबंधित कोई अपडेट होगा तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। खबर की शुरुआत करते हैं दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग। बिहार लोक सेवा आयोग भरेगा सिविल जज के तीन सौ उनचास पद। तो दोस्तों इसका ऑनलाइन आवेदन करना है। इसमें लिखा हुआ कि बिहार लोक सेवा आयोग ने सिविल जज के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली हैं। कुल तीन सौ उनचास रिक्त पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी। ये भर्तियां तीस तीसवीं बिहार न्यायिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर की जाएंगी। इन पदों को भरने के लिए योग्य उम्मीदवारों से आवेदन पत्र मांगे गए हैं। इच्छुक उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन करना होगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने की प्रक्रिया 8 सितंबर 2018 से शुरू होगी और जो 28 सितंबर 2018 तक चलेगी। दोस्तों लास्ट डेट है 28 सितंबर और इसके आवेदन जो है वो 8 तारीख से शुरू किए जाएंगे। जो कुल पद है तीन सौ उनचास और जो सामान्य वर्ग के पद हैं वो एक सौ पचहत्तर, अनुसूचित जाति के छप्पन, अनुसूचित जनजाति के तीन और ओबीसी के तिहत्तर और पिछड़ा वर्ग के बयालीस। बिहार में दो होते हैं, एक अत्यंत पिछड़ा वर्ग होता है, पिछड़ा वर्ग होता है। तो दोस्तों ये और इसकी योग्यता वही है जो समानता होती है कि किसी भी यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन की डिग्री, और जो आयु सीमा है वो न्यूनतम 22 वर्ष, अधिकतम 35 वर्ष। और जो अधिकतम आयु में छूट है विभिन्न वर्गों के लिए वो बिहार के मूल निवासियों को ही मिलेगी, बाकी अदर स्टेट के जो विद्यार्थी हैं वो सामान्य जो आयु है उसी में रहेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं कि टीजीटी और पीजीटी, इसके लिए इलाहाबाद में काफ़ी समय से आंदोलन चल रहा है और जितने भी आयोग हैं सभी भर्ती बोर्डों में सबसे सुस्त जो प्रक्रिया है वो इस समय माध्यमिक शिक्षा आयोग की है, जो टीजीटी और पीजीटी की परीक्षा करवाता है। दोस्तों, वहाँ पर कुछ भी नहीं हो रहा, बिल्कुल ठपसा हो गया है। तो उसी के लिए विद्यार्थी यहाँ पर कई दिन से आंदोलन कर रहे थे, तो वहीं से सूचना आई है। ये देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रतियोगी मोर्चा के प्रतिनिधि मंडल ने चयन बोर्ड अध्यक्ष वीरेश कुमार से मुलाकात कर पूर्ववर्ती मांगों को फिर से रखते हुए पूरा करने की मांग की। 2013 का समायोजन कोर्ट यही है। यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि जो परीक्षा है वो नवंबर के अंतिम में या दिसंबर के पहले सप्ताह में परीक्षा होने की उम्मीद है। प्रतिनिधिमंडल में शामिल मोर्चा संयोजक विक्की खान इत्यादि ने बताया कि चयन बोर्ड अगर अपनी बातों से पीछे हटता है तो आर पार की लड़ाई है। तो दोस्तों, ये जो प्रतियोगी छात्र मोर्चा है, जितने भी विद्यार्थियों का दल है, इनसे बातचीत में ये बताया गया है कि ये जो परीक्षा TGT PGT 2016 वाली, ये परीक्षा नवंबर के लास्ट में शुरू हो जाएंगी या दिसंबर के पहले पखवाड़े में या पहले सप्ताह में। तो दोस्तों, अगर ये होता है तो लगभग दो ही महीने का टाइम है, दो तीन महीने का, आप लोग तैयारी करिए। फिर भी माध्यमिक का तो कोई निश्चित बिल्कुल नहीं रहता है। तो ठीक है दोस्तों, ये आज की जो प्रमुख सूचना थी ये रही। तो ठीक है दोस्तों, इसी तरीके के समाचार प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये वीडियो पसंद आया हो, इस तरीके के वीडियो पसंद आते हों तो दोस्तों लाइक अवश्य कर दिया करें, और जिन मित्रों ने अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो आप लोग सब्सक्राइब भी कर लें।